यूपी बीएड की काउंसलिंग का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। इसके लिए आप यूपी कौन UP BEd joint entrance exam के होम पेज पे जाएंगे और वहाँ पे आप देखेंगे आपके सामने तीन ऑप्शंस हाईलाइट हो चुके हैं। जो पहला ऑप्शन है ये है click here for counselling registration. तो अगर आप काउंसलिंग अटेंड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस करना होगा। उसके बाद जो सेकंड ऑप्शन है click here for counselling schedule. तो सबसे पहले आप काउंसलिंग का शेड्यूल देख लीजिए कि आपका काउंसलिंग किस शेड्यूल में पड़ रहा है। तो जैसे ही आप काउंसलिंग शेड्यूल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक पीडीएफ आ जाएगी। हमने अपने केस में वो पीडीएफ पहले से ही डाउनलोड की हुई है, तो आप देख सकते हैं काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो शेड्यूल आपके सामने आ चुका है। इसमें आप देख सकते हैं काउंसलिंग के शेड्यूल में आप देख सकते हैं जो काउंसलिंग है उसमें जो काउंसलिंग का पूरा स्लॉट है ये रैंक वाइज है। आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड ऊपर टॉप कॉर्नर में यहाँ पे ये दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये दिया हुआ है। स्टेट रैंक फ्रॉम एक से लेके सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक की जो रैंक है, एक से लेके सेवेंटी फाइव थाउजेंड की जो रैंक है ये फेज़ फर्स्ट में ली गई है। और फेज़ फर्स्ट की जो काउंसलिंग है ये एक थर्टी सितंबर से लेके सात सितंबर तक जो registration and choice filling process है ये है। तो रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग का जो प्रोसेस है, जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं जिनकी रैंक वन से सेवेंटी फाइव थाउजेंड के बीच में है, वो सात तारीख से पहले अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और चॉइस फिल कर सकते हैं। आठ तारीख का चॉइस फिलिंग स्पेशली इन्होंने असाइन कर दिया है। उसके बाद जो नौ तारीख है, नौ तारीख को आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा। जैसे ही नौ तारीख को आपको कॉलेज अलॉट होता है, उसी समय नौ तारीख को सेकंड फेज़ जो कि है सेवेंटी फाइव थाउजेंड वन से लेके टू लैक्स तक के बच्चों के लिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड होंगे वो अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कर देंगे। और जो फर्स्ट फेज़ का है उसके नेक्स्ट डे से ही, मतलब दस, ग्यारह, बारह और तेरह, इसमें सीट कंफर्मेशन के लिए आपको कंफर्मेशन करने के लिए फ़ीस पेमेंट करनी होगी। जो भी कॉलेज आपको अलॉट हो चुका है काउंसलिंग में, अगर आप उससे इंटरेस्टेड हैं, सहमत हैं, तो आप उसकी काउंसलिंग फ़ीस कर, पेमेंट कर देंगे तो वो सीट आपको अलॉट कर दी जाएगी। और इस इन्हीं तीन दिनों में दस, ग्यारह, बारह और तेरह में जो registration and choice filling process होगा, जो सेकेंड फेज़ के बच्चे होंगे उनका स्टार्ट हो जाएगा। और चौदह तारीख को चॉइस फिलिंग की डेट होगी सेकंड काउंसलिंग की, और पंद्रह तारीख को सीट अलॉटमेंट की। और उसी समय ही क्या होगा, जो थर्ड फेज़ होगा उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चालू हो जाएगा। और थर्ड फेज़ जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होगा वो होगा तीन दो लाख वन से लेके तीन लाख पचास हज़ार तक के जो बच्चे होंगे इनका थर्ड फेज़ में काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये जो काउंसलिंग होगी इनकी पंद्रह तारीख को रजिस्ट्रेशन होगा, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस को चॉइस फिलिंग होगी, 20 तारीख को चॉइस फिलिंग स्पेशल डे इन्होंने दिया हुआ है और 21 तारीख को अलॉटमेंट हो जाएगा। 21 तारीख को पता चल जाएगा कि थर्ड फेज़ में किसको किसको कौन सा कॉलेज अलॉट हो गया है। इसके बाद जो सीट कंफर्मेशन के लिए आपको पेमेंट करना होगा उसके लिए चार दिन दिए हुए हैं, 22, 23, 24 और 25। तो इन दिनों में बच्चे जाके जो भी इंटरेस्टेड हैं अपनी फ़ीस पेमेंट कर सकते हैं और नेक्स्ट जो भी उनको कॉलेज अलॉट हुआ है उसमें उनका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद जो भी बच्चे, जो ये प्रोसेस है ये कंटिन्यू रहेगा। तो इसके बाद का जो फेज़ होगा उसमें तीन लाख पचास हज़ार एक से लेके जो भी आगे के बच्चे होंगे, आगे के रैंक्स तक के सभी बच्चे, उनका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होगा वो स्टार्ट वो इक्कीस तारीख को होगा और उसके बाद बाईस, तेईस, चौबीस और पच्चीस और छब्बीस तारीख को जो होगा इनका जो भी चॉइस फिलिंग होगा वो होगा और सत्ताईस तारीख को इनका फाइनल चॉइस फिलिंग होगा, अट्ठाईस तारीख को इनको अलॉटमेंट हो जाएगा और अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस इसमें इनको सीट कंफर्मेशन फ़ीस का पेमेंट करना होगा। इसके बाद जो है, जो एक, दो, तीन, चार, पाँच तारीख है, छः तारीख है नवंबर की, इसमें डेटा रिकॉन्सिलेशन होगा कि कितने बच्चों ने एडमिशन लिया और कितने बच्चों ने अपनी सीट छोड़ दी या कितने बच्चों ने एडमिशन नहीं लिया है। उसके बाद फिर से एक रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग का पूल काउंसलिंग होगा। इसका जो डेट होगा ये होगा सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ग्यारह को चॉइस फिलिंग होगी, फिर बारह तारीख को अलॉटमेंट होगा और तेरह, चौदह, पंद्रह को डाउनलोड अलॉटमेंट लेटर होगा। फिर उसके बाद ये प्रोसेस कंटिन्यू रहेगा, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस को फिर से डेटा रिकॉन्सिलेशन होगा। ऐसे जो भी बच्चे होंगे जो अपना अभी तक एडमिशन नहीं ले रहे हैं किसी भी कारणवश, तो वो डेटा देखा जाएगा कि कितनी सीट्स किस कॉलेज में खाली हैं। उसके बाद उन्हीं सीटों पे कॉलेज डायरेक्ट एडमिशन ले सकता है। तो आप देख सकते हैं ये आपका जो पूरा प्रोसेस है ये स्टार्ट हो चुका है। जॉइंट एंट्रेंस एग्ज़ाम जो बीएड का था उसका, तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो इसमें जाके प्रतिभाग कर सकते हैं। और जो भी बच्चे इसमें रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो उनके लिए एक ऑप्शन है कि वो बच्चे यहाँ पे सीधे साइट पे जाके अपना काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जो काउंसलिंग की पूरी गाइडलाइंस है उसके लिए आप इसके थर्ड ऑप्शन में जा सकते हैं कि क्या है इसकी गाइडलाइंस है। अगर आपको इसमें कुछ भी कंफ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो, तो आप हमारे पास कमेंट कर सकते हैं। हम इसके लिए कैसे काउंसलिंग का प्रोसेस होगा, कौन सा कॉलेज आपको किस रैंक में अलॉट होगा, इसका पूरा वीडियो बना सकते हैं। अगर आप इसमें कमेंट करते हैं, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करें और लाइक करें। Thank you.